बैया जी रामरा मैं योगेश किशान शाधा महारस्ट से मैंने बैया की 37 खिती 100 फोलो करके खाली वीडियो देखके मैंने ये मेरा बाग बनाया है तो आप देख लिजिए ये नाली और ये पाली और पाली में 70% पुरा कच्रा और ये मेरे प्लैंट देख लिजिए 100% निकल गया है और देखिए माल की कॉलेटी देखिए शाइनिंग और मैं पुराना किसान हूं परिबन 25 साल से केले की खेती कर रहा हूं राज तक के ऐसा माल मेरे केत में आया नहीं है हाला कि खर्चा मैंने सालों से जो करता रहा था उससे करीबन भहुत कम खर्चा किया है और देख लिजिए ये पाली के 100% कच्रा है और यहां अभी में आपको ये 100% निकल गया है पूरे और उनके जो फ्लावर आता है नीचे कमल वो तूट गया है कई एकाद दूवात प्लाट चालो हो जाएगा आप देख सकते हैं और हर जगह देख लिजिए कच्रा मलचिंग आली पाली और ये बैयाजी बोलते हैं जैसे इसमें क्रैकिंग आना चाहिए ते दिख ये क्रैकिंग इसी क्रैकिंग पूरी पूरी उंगलिया चली जाती है और उसमें ये माश्चर है और यहाँ देख लिजिए कच्रे के नीचे ये सब कीट पतंग जलता है पुरा केच्व के खात जैसे विस्टाव उनकी आरे देखिए मुझे नहीं लगता कि ये पच्चिस से कम पच्चिस से तूपर आने वाला है गरिबन अगर उसको हमारे वाई इतनी गोल कटिंग चलती नहीं है अगर गोल हुआ तो 35 से कम नहीं आएगा ये हर एक बंच देख लीजिए देखने लाएक बंच है मुझे बल्राम भाया गनेज जी का गाइडंस उनसे मैं फोन पर मिशा बात करते रहता हूं वह इस आप से चल रहा है देख लीजिए मैं ज्यादा लंबा वीडियो नहीं ये करना चाहता हूं और एक मैंने ये सेकंड रख दिया है आप देख लीजिए उसकी आला ये इतना बड़ा हुआ है और ये मार करबन ये मैने बर में तो कट नहीं वाला है कि पूजिशन आ गए उसकी और ये दूसरा रटोन ये पूजिशन में और लगता है कि परें इसको पाच से दस साल तक चलाओंगा ही भैया जी राम रा